लोक सभा में हंगामा, पायल फॉट और नए दिली, संसद में बजट सत्र के दौरान दोनों सदनों में हंगामा बदस्तूर जारी है। अब कहा जा रहा है कि अविश्वास प्रस्ताफ भर्चर्चा और मतदान के बिना ही बजट सत्र खत्म हो सकता है। बजट सत्र का दूसरा हिस्सा शुक्रवार को समाप्त हो रहा है। अगले तीन दिनों के लिए बीजेपी सांसदों को विप्ट जारी नहीं किया गया है। सत्र के दौरान हर मंगलवार होने वाली बीजेपी संसती अदल की बैठक भी आज नहीं हो रही है। बज़ेता के लिए स्थकित कर दी गई थी। सुबह सदन की बैठक शुरू होते ही अन्नाद्रमुक के सदस्य पिछले दिनों की तरह हाथों में तक्तियां लेकर आसन के समी पाकर काविरी प्रबंधन बोर्ड के गठन की मान करते हुए नारे बाजी करने लगे। अन्नाद्रमुक सांसत जोरता तरीके से वी वांट जस्टिस और वी डिवांट काविरी बोर्ड के नारे लगा रहे थे। लोकसभाध्यक्ष ने सदस्यों से अपनी सीटों पर जाने का आगरह किया लेकिन हंगामा जारी रहा। उधरते लगूल देशम पार्टी की सदस्य अपने स्थानों पर खड़े होकर विरोध दर्ज करा रहे थे जो बिजद सत्र के दूसरे चरण की शुरुवात से ही आंध्रप्रदेश को विशेश राज्य का दर्जा दिये जाने की मान कर रहे हैं। वे हमेशा की तरह पीली पट्टी का डाले हुए थे और आज काली पट्टी भी पहने हुए थे। इस बीच कॉंग्रेस के कुछ सदस्यों को अपने स्थानों पर खड़े होकर कुछ कहते देखा गया। हंगामे में उनकी बात नहीं सुनी जा सकी, नारे बाजी थमते नहीं देख लोक सभाध्यक्ष ने कार्यवाही शुरू होने के कुछ मिनट बाद ही दोपहर 12 वजए तक के लिए स्थागित कर दी। हिंदी न्यूज से जुड़े अन्य अपडेट लगातार हासल करने के लिए हमें फेस्बुक और गूगल प्लास पर जॉइन करें, ट्विटर पर फॉलो करें।